नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्या यूजी चार साल की होगी, पीजी एक साल का होगा, यूजीसी की क्या गाइडलाइन है और जो PhD करने के लिए मिनिमम आपके यूजी पीजी में कितने नंबर होने चाहिए। यूजीसी की नई गाइडलाइन के अनुसार है यूजी है वो चार साल की कब से लागू होने वाली है, होगी नहीं होगी, संपूर्ण जानकारी के बारे में वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को दोस्तों तक शेयर जरूर करें। तो चलिए अब बात करते हैं कि यूजीसी की जो नई गाइडलाइन है उसके अंदर कहा गया था कि जो है आपकी यूजी है वो चार साल की होगी और जो पीजी है वो एक साल का है प्रोग्राम रखा जाएगा। पहले ये प्रोग्राम है आपका जो कि वर्तमान में भी चल रहा है, आपके यूजी तीन साल का कोर्स होता है और पीजी वो है दो साल का कोर्स होता है। यूजीसी की नई गाइडलाइन के अनुसार सत्तर दो हज़ार तेईस चौबीस के अंदर है, सेंटर के अंदर है यूजीसी की नई गाइडलाइन है वो लागू कर दी जाएगी और स्टेट में अभी तक ये लागू नहीं की गई है। तो यूजीसी की नई गाइडलाइन के अंदर है जो यूजी है अंडर ग्रेजुएट है वो चार साल की होगी और जो पोस्ट ग्रेजुएट है वो एक साल का होगा और जो PhD का सिस्टम है वो भी चेंज हो जाएगा। पहले आपको PhD करने के लिए पोस्ट ग्रेजुएट होना ज़रूरी था, उसमें भी है जो मिनिमम है आपके पोस्ट ग्रेजुएट के अंदर है sixty percent sixty five percent ऐसे आपके अनिवार्य थे, ऐसा आना अनिवार्य था। और फिर जिस भी आप यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं उन यूनिवर्सिटी में आपकी है एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो देनी पड़ती है, मतलब आपको है एंट्रेंस एग्ज़ाम है पास होनी क्लियर करनी होती है, उसके बाद आपको PhD के अंदर एडमिशन मिलता है। तो ये प्रोसेस रहने वाली थी जो कि वर्तमान में भी ये प्रोसेस चल रही है। और अब है यूजीसी की नई गाइडलाइन के अनुसार है आपकी जो PhD का पैटर्न है वो चेंज होने वाला है। यूजीसी है यूजी है चार साल का कर देता है तो PhD करने के लिए आपको है यूजी के अंदर है पिचहत्तर प्रतिशत कम से कम आपके यदि मार्क्स होते हैं तो आप PhD कर सकते हैं, अन्यथा आपकी पिचहत्तर प्रतिशत नहीं है तो आपको फिर पीजी एक साल की होगी, उसके अंदर है पचपन प्रतिशत अंक है वो लानी होंगी। फिर उसके बाद आपको जिस भी यूनिवर्सिटी में आप PhD करेंगे तो उस यूनिवर्सिटी में आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो टेस्ट देना होगा, उसमें पास होने के बाद आप आगे की जो PhD की प्रक्रिया है वो कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए है यूजीसी ने है ये सेंटर के अंदर है लागू करेगी, उसके बाद है ये स्टेट के अंदर है लागू होगी। फिलहाल के लिए है ये राजस्थान की जितनी भी यूनिवर्सिटी है अभी तक लागू नहीं किया गया है। फिलहाल राजस्थान में जितनी भी यूनिवर्सिटी है उनमें यूजी कोर्स है वो तीन साल का होता है और पीजी कोर्स है वो दो साल का होता है। अलग अलग यूनिवर्सिटी है उनमें सेमेस्टर भी है होते हैं। तो यूजी तीन साल का कोर्स है और पीजी वो दो साल का कोर्स है। फिलहाल के लिए स्टेट के अंदर है यूजीसी ने ये गाइडलाइन अभी तक लागू नहीं की है और जैसे कोई अपडेट होती है लागू होगी तो आपको सूचना दे दी जाएगी। पहले यूजीसी सेंटर में लागू करेगा, उसके बाद स्टेट में लागू करेगा। तो फिलहाल राजस्थान में जितनी भी यूनिवर्सिटी है उनमें है जो यूजी है तीन साल का ही है और जो PG है वो दो साल का सिस्टम है। और आपको PhD करने के लिए वर्तमान में है पोस्ट ग्रेजुएट होना ज़रूरी है और उसमें भी जो अलग अलग है परसेंटेज आपको मिनिमम होने अनिवार्य हैं। अलग अलग यूनिवर्सिटी की अलग अलग है रूल हो सकते हैं। मिनिमम आपके है सिक्सटी फाइव सिक्सटी परसेंटेज होने अनिवार्य होते हैं। सभी यूनिवर्सिटी अलग अलग रूल हैं। तो आप जिस भी यूनिवर्सिटी में PhD करना चाहते हैं उस यूनिवर्सिटी में आप संपर्क कर सकते हैं। तो I hope मैंने जो आपको जानकारी दी है वो समझ में आई होगी। सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को दोस्तों तक शेयर जरूर करिए। Thank you, धन्यवाद।